हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है और उसमें आपका Bluetooth On Nahi Ho Raha Hai यानी चालू नहीं हो रहा है तो इसकी क्या वजह हो सकती है और इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। सबसे पहला तरीका है, आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए यानी कि रीस्टार्ट कर दीजिए। इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। पर इस तरीके से काम ना बने तो यहाँ पे आप दूसरा तरीका फॉलो करें। दूसरे तरीके में आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे चेक करना है सिस्टम अपडेट में कहीं कोई अपडेट तो नहीं आया है। अगर अपडेट आया है तो अपने फ़ोन को अपडेट करके चेक करें। अबाउट फ़ोन में जाइए, यहाँ पे अपडेट चेक करिए, शायद यहाँ पे होगा। तो अगर कोई अपडेट आपको मिलता है तो अपने फ़ोन में अपडेट कर लीजिए। इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। फिर आपको जाना है यहाँ पे Bluetooth में, इस पर टच करें। यहाँ पे आपका Bluetooth चालू नहीं हो रहा है तो डिवाइस नेम पे टच करें अगर होता है तो, और यहाँ पे इसका नाम चेंज कर दीजिए। मैं यहाँ पे करता हूँ Redmi Note 10 Pro Max, तो कर दिया है। राइट वाले ऑप्शन पे टच करते हैं। अब दोबारा चेंज करके देखिए, यानी कि चालू करके देखिए, शायद आपका Bluetooth चालू हो जाएगा। बाकी एडिशनल सेटिंग पे आइए, ये ऑप्शन चालू कर दीजिए, ये ऑप्शन चालू कर दीजिए और यहाँ पे आपका Bluetooth चालू हो जाएगा। अगर तब भी नहीं होता है तो यहाँ पे बैक करिए, सेटिंग में जाइए, फिर से यहाँ पे आपको मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग। अगर नहीं मिलता है तो क्या करना है मैं बताता हूँ आगे। इस पे टच करें और यहाँ पे आपको मिलेगा reset WiFi mobile network and Bluetooth. तो यहाँ पे जैसे कि अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो रीसेट पे यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे आइए, रीसेट लिखिए और वही चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इस पे टच करें। यहाँ पे आप देखिए, आपको यहाँ पे वाईफाई को लेके दिक्कत होगी वो ठीक हो जाएगी, मोबाइल डेटा को लेके दिक्कत होगी वो ठीक हो जाएगी, और Bluetooth तो हमें दिक्कत आ ही रही है तो इस पे टच करें यहाँ पे। इसके बाद रीसेट सेटिंग पे टच करें और पैटर्न लॉक क्रिएट करें अपना जो आपने बना रखा है, और ओके पे टच कर दीजिए। इसके बाद अपना फ़ोन भी एक बार रीस्टार्ट कर दीजिए, फिर से बंद करके चालू कर दीजिए और आपका Bluetooth चालू हो जाएगा। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करिए और वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।